तो जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है अतुल और स्वागत है आपका अपने YouTube channel Atul tech Bazaar में। दोस्तों realme theme store में आपको जो फ़ॉन्ट अवेलेबल है मोस्टली यहाँ पे पेड फ़ॉन्ट अवेलेबल है। तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि हमें इससे कैसे यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे थीम स्टोर में अगर थीम आपको यूज़ करना है free theme, तो उसके रिगार्डिंग में मैंने वीडियो बनाया है, आप जाके चैनल पर चेक कर सकते हो। फिलहाल इस वीडियो में हम जानेंगे कि हम पेड फॉन्ट को कैसे थीम स्टोर से डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको दो ऐप्स की ज़रूरत होगी, थीम स्टोर जो कि आपके पास अवेलेबल है और iMod Pro। इसकी जो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी। वेरिफिकेशन कोड वगैरह कैसे करना है इसके रिगार्डिंग भी मैंने वीडियो बना चुका है, आप वहां से देख सकते हो। तो iMod Pro को आपको इंस्टॉल कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आपको थीम स्टोर पर प्रेस करना है सिंपली और यहाँ पे स्टोरेज यूजेस का जो डाटा है उसे आपको क्लियर कर देना है, जैसे कि आप पहले भी मैंने बता चुका है। इसके बाद आपको इसे फोर्स स्टॉप कर देना है, इसे यहाँ से रिसेंट टास्क से हटा देना है। इसके बाद दोस्तों चले जाना है आपको iMod Pro पे, जो कि 1.2.8 वाला नया वर्जन है, और यहाँ पे आपको सर्च करना है ColorOS का फोल्डर और इसे सिंपली प्रेस करके डिलीट कर देना है। ColorOS फोल्डर डिलीट करने के बाद आपको फिर से अपने थीम स्टोर में चले जाना है। बहुत ही ईजी प्रोसेस है दोस्तों, स्टेप बाय स्टेप आपको मैं बता रहा हूँ, तो स्किप मत कीजिएगा वीडियो को। और यहाँ पे थीम स्टोर में जब भी आप जाते हो तो आपको यहाँ पे फ़ॉन्ट वाले सेक्शन में चले जाना है। यहाँ से आपको फ्री टाइप करना है, क्योंकि मुझे यहाँ पे free theme आपको ढूंढ के दिखानी है। तो free theme आपको नहीं पता होगी तो फ्री टाइप कर लोगे तो आ जाएगी। यहाँ पे आप देख सकते हो फ्रीडम हेलो नाम की जो थ्री में आप फ़ॉन्ट है वो आपको फ्री में अवेलेबल हो जाता है। कॉमिक फ़ॉन्ट भी आपको फ्री में अवेलेबल हो जाता है। तो हमें मोस्टली एक फ्री फॉन्ट अवेलेबल डाउनलोड करना है। तो इसे मैं यहाँ पे फ्रीडम फॉन्ट जो है हेलो फ्रीडम फॉन्ट, इसे मैं यहाँ पे डाउनलोड कर लेता हूँ। तो ये डाउनलोड यहाँ पे हो गया है। डाउनलोड होने के बाद अप्लाई नहीं करना है, सिंपली इसे रिसेंट टास्क से किल कर देना है। और अगेन दोस्तों आपको चले जाना है अपने iMod Pro ऐप में। iMod Pro ऐप में जाने के बाद आपको यहाँ पे मेनू का आइकॉन दिखेगा लेफ्ट साइड में। यहाँ पे आपको My Theme Store सर्च कर लेना है। My theme store यहाँ पे आपको नीचे की तरफ मिल जाएगा, यहाँ पे आपको टैप कर देना है। इसके बाद जो आपने फ्रीडम थीम फॉन्ट इंस्टॉल किया था यहाँ पे अवेलेबल हो जाएगा। इससे आपको यहाँ पे टैप कर देना है। टैप करने के बाद यहाँ पे आपको गेट यूआईडी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको नाम देना है पैच का। तो नाम आप कुछ भी दे सकते हो, जैसे कि चलो मैं यहाँ पे नाम दे देता हूँ अपने चैनल का ही, Atul Tech Bazaar. और यार SUBSCRIBE अगर नहीं किया होगा तो SUBSCRIBE भी कर लीजिएगा। तो यहाँ पे नाम देने के बाद इसे ऐड कर देना है। यहाँ पे आपको नीचे आ जाएगा पैचेस ऐड। इतना करने के बाद अगेन इस पे टैप करना है आपको और यहाँ पे रिमूव रिसोर्सेज पे क्लिक कर देना है। ये जो है इसका काम अभी हो चुका है, पैच हमने कर दिया है, तो इसका अभी कोई मतलब नहीं है, इसलिए यहाँ से हम इसे डिलीट कर देते हैं। इसके बाद अगेन हमें यहाँ पे थीम स्टोर में चले जाना है और थीम स्टोर में जाने के बाद चूँकि हमें फ़ॉन्ट डाउनलोड करने हैं फ्री पैड वाले, फ़ॉन्ट सेक्शन में हमें चले जाना है और यहाँ पे अब हमें डाउनलोड करना है पेड फ़ॉन्ट, जो कि यहाँ पे बाय लिखा होगा, आप इसे देख सकते हो। और यहाँ पे आपको सिंपली अपने हिसाब से जो भी फ़ॉन्ट यहाँ पे आपको अच्छा लगता है उसे आपको यहाँ पे डाउनलोड कर लेना है और फिर यहाँ पे हम इसे जो है अभी बाईपास करके फ्री में यूज़ कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं बहुत सारे फ़ॉन्ट यहाँ पे अवेलेबल हैं, तो मैं यहाँ पे ये वाला फ़ॉन्ट जो है इसे सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो सिक्सटी रुपीज़ इसका कॉस्ट लिखा हुआ है। यहाँ पे आपको ट्राई आउट पे क्लिक कर देना है। सिंपली ये जो फ़ॉन्ट है डाउनलोड हो जाएगा और अगर अप्लाई हो जाता है तो अप्लाई भी होने दीजिए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इसके बाद फिर से iMod Pro ऐप में चले जाना है और यहाँ पे फिर से माई थीम स्टोर को यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो बहुत ही इजी प्रोसेस है यहाँ पे दोस्तों, स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे आपको करना है। एक बार कर लोगे तो समझ में आ जाएगा। फिर यहाँ पे आपको दिखेगा आपका जो फ़ॉन्ट है, आपने जो डाउनलोड किया पैड वाला फ़ॉन्ट एक्स डिलाइटफुल वाला, देख सकते हैं आप यहाँ पे अवेलेबल है। सिंपली आपको इस पर टैप करना है और इस बार आपको स्वाइप यूआईडी पे क्लिक करना है ऊपर वाले ऑप्शन पे, और यहाँ पे आपको माय पैचेस पे क्लिक करना है, जो कि आपने पैच पहले से ही तैयार करके रखा है फ्री फॉन्ट वाला Atul Tech Bazaar आप देख सकते हो। और इसे यहाँ पे आपको टैप कर देना है क्योंकि यहाँ पे हमने जो है ओल्ड वाला जो फ्री वाला जो है उसे यहाँ पे पैच करके रख दिया। स्टार्ट स्वाइप पे यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। ऐसा करने के बाद यहाँ पे एक रेड कलर का स्वाइप देख के देखने को मिल जाएगा। जो पैच है वो यहाँ पे स्वाइप हो चुका है और आपका जो काम है वो भी हो चुका है। सिंपली आपको यहाँ पे फिर से थीम स्टोर में चले जाना है। थीम स्टोर में जाने के बाद यहाँ पे आपको जो फॉन्ट वाला सेक्शन है अगेन वहाँ पे चले जाना है और यहाँ पे आपको अगेन जो है फ्री फॉन्ट टाइप करना है, जो कि आपको फ्रीडम हेलो का फॉन्ट आ जाएगा जो आपने इंस्टॉल किया था पहले। इससे भी यहाँ पे सेम वही प्रोसेस से फिर से इसे डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद इसे अप्लाई यहाँ पे नहीं करना है और अप्लाई इसे नहीं करना है। आपको मी में दिखा देता हूँ अभी जाके माय रिसोर्सेज में और फॉन्ट सेक्शन में। तो फॉन्ट सेक्शन में आप देख सकते हो कि ये जो फॉन्ट है एक्स डिलाइटफुल, यहाँ पे अप्लाई का ऑप्शन आ गया है। मीन्स जो ये फॉन्ट है अभी यहाँ पे फ्री हो चुका है आपके लिए। इसे सिंपली यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हो और आप देख सकते हो इजीली यहाँ से अप्लाई हो गया है। और जो पेड फॉन्ट था अब आप इसे सिंपली यूज़ कर सकते हो और 5 मिनट ट्रायल वाला जो इशू है अब कभी यहाँ पे नहीं आएगा। और इस फॉन्ट को, जो भी फॉन्ट को आपको पेड फॉन्ट को यूज़ करना है, आप इसे सिंपली यहाँ पे एंजॉय कर सकते हो। तो इस तरह से दोस्तों आप जो है थीम स्टोर में यूज़ यहाँ पे पेड फॉन्ट जो है अवेलेबल उसे आप यहाँ पे फ्री में यूज़ कर सकते हो। इसके रिगार्डिंग अगर आपको थीम स्टोर में थीम भी पेड थीम यूज़ करना है तो इसके रिगार्डिंग भी मैंने वीडियो बनाया है, आप चैनल पे जाके चेक कर सकते हो। कोई भी प्रॉब्लम या इशू आता है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, और ये वीडियो अगर आपको पसंद आया होगा तो यार प्लीज़ से प्लीज़ से मेरे चैनल को लाइक से और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, क्योंकि realme से रिलेटेड ऐसे वीडियोस मैं आपके लिए सबसे पहले लेके आता रहता हूँ। तो मिलते हैं एक फिर से न्यू फ्रेश वाले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, बोलते रहिए वंदे मातरम।